खाद्य तेलों का भविष्य फिलहाल अनिश्चितता के दौर में चल रहा है। तेजी की एक आस ब्राजील की कमजोर फसल एवं पाम तेल से है, किंतु इस वर्ष माना जा रहा है कि अर्जेंटीना में फसल जोरदार उतरेगी। अब देखना ये होगा कि फसल ब्राजील का कितना घाटा पूरा करती है। यदि ब्राजील की फसल भी बम्पर उतर जाती तब सोया पाम तेल के भाव कोविड से पहले के स्तर पर जा सकते थे। खैर, फिलहाल ऐसी स्थिति नहीं है। शादियों का सीजन आ रहा है। इस समय पाम तेल के भाव कितनी करवट लेते हैं, उस पर भी वैश्विक बाजार की चाल निर्भर करेगी। पिछले वर्षों में निर्यात बंद की वजह से वैश्विक बाजार चरम पर पहुंच गए थे, जिसका भुगतान आम जनता अभी तक कर रही है। किसान तिलहन को नीचे भावों पर बेचना पसंद नहीं करते हैं। वे हमेशा ऊंचे भाव ही चाहते हैं। फरवरी में sarson की फसल रिकॉर्ड उतर जाने पर विश्व बाजार के भाव भी प्रभावित हो सकते हैं। अर्जेंटीना में सोयाबीन की बोवनी अठहत्तर दशमलव छह प्रतिशत हो चुकी है। ब्राजील के माटो ग्रोसो में वर्षा की कमी से सोयाबीन की फसल को गंभीर नुकसान पहुंचने की खबर है, फिर भी सोयाबीन दबाव में है। पाम तेल का उत्पादन कम हो रहा है, तब निर्यात भी ठंडा है। नए अंग्रेजी वर्ष की शुरुआत में मंडियों में सोयाबीन की नाममात्र की आवक रही। सोयाबीन की तेजी को लेकर 10 जनवरी तक खुलासा हो सकता है। सोया स्टेट के नाम से पहचान रखने वाला मध्य प्रदेश में दो साल का सोयाबीन स्टॉक रुका हुआ चल रहा है। व्यापारियों का कहना है कि आगामी पंद्रह दिन में सोयाबीन की तेजी मंदी का फैसला हो जाएगा। इस समय 4500 से 4700 रुपए के भाव चल रहे। किसान की लागत खर्च निकलना मुश्किल है। वैवाहिक सीजन वालों की घरेलू खाद्य तेल बाजार में हल्की खरीदारी आना शुरू हो गई है, जो आगे और बढ़ने की संभावना है, जबकि मौसम खराब होने के कारण सोयाबीन की आवक मंडियों में लगातार घट रही है। इसके चलते प्लांटों को पर्याप्त मात्रा में सोयाबीन नहीं मिलने से वे अपनी पूरी क्षमता से नहीं चल पा रहे हैं, जिससे सोया तेल की लागत ऊंची बैठने के कारण प्लांटों द्वारा सोया तेल के दाम बढ़ाना शुरू कर दिए हैं। अब एक नज़र ब्राजील एवं अर्जेंटीना में सोयाबीन की फसल पर। सीजन की शुरुआत में शुष्क मौसम के बावजूद इस साल फसल अभी भी पिछले साल के आसपास ही देखी जा रही है। अमेरिकी सोयाबीन निर्यात मांग कमजोर पड़ने की चिंता का फिलहाल भारतीय बाजारों पर कोई खास असर नहीं पड़ा है। वही देखा जाए तो शुष्क एवं गर्म मौसम के कारण ब्राजील में सोयाबीन का उत्पादन इस बार प्रभावित होने की आशंका है, लेकिन फिर भी कुल उत्पादन पिछले स्तर से कुछ बेहतर हो सकता है। जहां तक अर्जेंटीना का सवाल है तो पहले वहां भी सूखे का संकट बना हुआ था, लेकिन हाल की बारिश से सोयाबीन फसल की हालत काफी अच्छी हो गई है। बाजार जानकारों के अनुसार साल 2024 के दौरान ब्राजील तथा अर्जेंटीना में संयुक्त रूप से 921 लाख टन सोयाबीन की क्रशिंग होने का अनुमान है, जो साल 2023 की कुल क्रशिंग से 15.3 प्रतिशत ज्यादा है।
आपको बता दें कि साल 2023 में अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन घटकर आधा से भी कम रह गया। इसके फलस्वरूप सोयामील के सबसे प्रमुख निर्यातक देश के रूप में ब्राजील आगे आ गया। दूसरी ओर अर्जेंटीना में अल नीनो मौसम चक्र का प्रभाव एवं प्रकोप घट गया है और सोयाबीन की न केवल अच्छी बिजाई हुई है, बल्कि फसल का विकास भी बेहतर ढंग से हो रहा है। फिलहाल अर्जेंटीना में सत्तानवे प्रतिशत भाग में सोयाबीन की फसल को सामान्य से लेकर उत्साहवर्धक स्थिति में आंका जा रहा है। अर्जेंटीना और ब्राजील में संयुक्त रूप से सोयाबीन की क्रशिंग साल 2023 की तुलना में 2024 के दौरान 15.3 प्रतिशत बढ़ने की संभावना है। अर्जेंटीना में भयंकर सूखा पड़ने से चालू वर्ष में सोयाबीन के उत्पादन में जबरदस्त गिरावट आ गई थी, लेकिन साल 2024 में यह दोगुने से ज्यादा बढ़कर 505 लाख टन पर पहुंच जाने का अनुमान है। ब्राजील की फसलों के लिए वर्षा होने की वजह से फिलहाल सोया तेल की तेजी पर ब्रेक लग गया है। कमोडिटी वेदर समूह का अनुमान है कि वर्षा से उत्तरी ब्राजील में फसलों को लाभ होगा। सर्वाधिक उल्लेखनीय है कि अर्जेंटीना में गत वर्ष से अधिक उत्पादन से ब्राजील में नुकसानी की भरपाई हो जाने की संभावना है। संभवतः इसी वजह से फंड वाले खरीदी करने में जल्दबाजी नहीं कर रहे हैं। एक अन्य रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका में नवंबर में सोयाबीन की पैराई उम्मीद से कुछ अधिक 6 मिलियन टन तक पहुंच गई। दूसरी ओर अमेरिका में सोया तेल का स्टॉक आशा से कम बढ़ा, किंतु अक्टूबर की तुलना में सात प्रतिशत अधिक है। मलेशिया में पाम तेल के स्टॉक में दो दशमलव दो आठ प्रतिशत की गिरावट आई, जबकि निर्यात चार दशमलव तीन नौ प्रतिशत कम होने का अनुमान है। कमजोर निर्यात के बावजूद उत्पादन दस दशमलव तीन एक प्रतिशत की गिरावट आने से स्टॉक घटा है। विदेशी बाजारों में हल्का सा सुधार आने से लोकल में थोड़ी बहुत ग्राहकी निकली है। प्लांटों ने भाव भी बढ़ाए हैं। सोयाबीन की आवक कमजोर पड़ गई है। वर्तमान भाव पर किसान अधिक मात्रा में बेचने के इच्छुक नहीं है। कच्चे तेल की मजबूती से सोया तेल वायदा को भी सपोर्ट मिला है। इधर हाजिर बाजार में भी वैवाहिक सीजन को ध्यान में रखते हुए छुटपुट खरीदारी सोया तेल में आना शुरू हो गई है, जिससे भावों को सपोर्ट मिला है। उत्तर भारत की सोया तेल में मांग निकलने से तेजी का वातावरण बन गया है। अब ये जानने के लिए कि सोयाबीन के भाव कब बढ़ेंगे, देखिए हमारा अगला वीडियो भाग चार। Bureau report, Market Times TV.